गुट मॉर्णिंग सुरेंट, टुड़ेंग चैप्टर थर्टीन एडवर्प्स एडवर्प की बारे में हम आज पढ़ेंगे एडवर्प का मीनिंग होता है क्रिया विशेशन हम इन्दी में एडवर्प्स को क्रिया विशेशन कहते हैं अब उसका डाफिनेशन हम पढ़ेंगे एडवर्प्स का एडवर्प आडवर्प आडवर्प जो है वो क्रिया विशेशन है मतलब इसमें ऐसे बतारा गया है क्रिया विशेशन ऐसे शब्द है जो verbs के साथ और उसके meaning के साथ जोड़े जाते हैं, उसे हम adverbs कहते हैं Now we will read the example First, the deer runs fast तो deer जो है, वो क्या कर रहा है? दोड़ रहा है, तो किस तरह दोड़ रहा है? Fast, fast जो हुई, वो हमारी क्या हुई? क्रिया Second, karuna is singing loudly Karuna क्या करी? गाना गारी तो किस तरह अगर आ रही है? Loudly Loudly मतलब जो जो से गा रही है तो क्रिया क्या होगी इसमें? Loudly अब हम इस types के बारे में पढ़ेंगे Types of adverbs तो there are total five types of adverbs First, adverb of manner Second, adverb of frequency Third, adverb of degree And fourth, adverb of time And lastly, fifth, adverb of places अब हम firstly adverb of manner के बारे में पढ़ेंगे Okay, adverb of manner तो adverb of manner क्या होता है? The adverb which show the manner in which some action is done are called adverb of manner मतलब क्रिया जो है Adverb मतलब होती ही क्रिया तो क्रिया विशेशन में इसमें इस तरह बताया गया है कि क्रिया जो हम करते हैं जिसके तरीके हम दिखाते हैं उसे हम adverb of manner कहते हैं जैसे ही easily, slowly, fast, quickly हम काम कर रहे हैं तो वो कैसे कर रहे हैं? किस तरह कर रहे हैं? उसे हम manner कहते हैं Now, example Kabir works on computer carefully Kabir जो है वो क्या कर रहा है? Computer पे काम कर रहा है तो किस तरह कर रहा है? Carefully मतलब बहुत द्यान से कर रहा है Second Reena dog barks loudly Reena का जो doggy है वो क्या से भावक रहा है? चोजोर से तो किस तरह कर रहा है? Loudly यानि इसमें हमें carefully और loudly जोते हैं वो हमारे manner हुए Now, second Adverb of frequency Frequency को हम बोलते हैं आवुती Now The adverb which tells how often an action take place I call adverb of frequency Means हम क्रिया जो है वो कितनी बार कर रहे हैं वो हमें बता रहा है उसे हम बोलते हैं Frequency जैसे हम कितनी बार कर रहे हैं रोज कर रहे हैं Monthly कर रहे हैं या Weeks में कर रहे हैं या कभी-कभी कर रहे हैं इसको हम बोलता है Adverb of Frequency. This is some examples बता रही हूँ मैं आपको. Monthly, weekly, daily, often या always. इसे हम बोलता है Adverb of Frequency. अब example हम पढ़ेंगी. Amit call me again. Amit ने उसे वापस बुलाया. Again. Again क्या हो गई हमारी? Frequency. Second. We always go to school by bus. हम लोग school जाते हैं. तो कैसे जाते हैं रोज? By bus. तो रोज जो गई यानि always. हमारी क्या हो गई? Frequency. Now, third. Adverbs of Degree. मतलब answer the question. How much? मतलब कितना? उसे हम बोलते है Adverb of Degree. The adverb that tell us the degree or extent to which an action is done or something is present are called Adverb of Degree. मतलब कितना? अगर हम शॉप पे जाते हैं या कोई मार्केट में जाते हैं, कुछ खरीदते हैं, तो उस शॉप की पर भी पुछता हैं कितना? तो उसी तरह Adverb of Degree भी यही पुछता है कितना? तो एक्जाम्पल है जैसे Lots of, बहुत सारा, All मतलब सब, Very मतलब थोड़ा बहुत और Almost मतलब, Almost हमने हर चीज ले लिए ऐसा हैं, तो इसे हम बोलते है Adverb of Degree. Now examples, He has taken lots of money for his work, उसने अपने काम के लिए बहुत सारे पैसे ले लिए हैं, तो Lots of हमारा क्या हो गया? Degree. Second, आग्या runs very fast, आग्या जोब बहुत fast भाग रहा है, तो उसमें Very, मतलब हमारा क्या हो गयी? Degree. Now fourth, Adverb of Time, मतलब Time के बारे में बताएगा इसमें, उसे हम बोलते हैं Adverb of Time, जैसे जल्दी, लेट, कभी-कभी, regularly, या daily, today, yesterday, day before, यह हमारा हो गया Time. The adverbs which donate the time of an action and answer the question when, मतलब कभ, उसे हम बोलते है Adverb of Time, जैसे early, सुगा में जल्दी उटना, late, देश जाना, already, काम कर लिया, today, मतलब आच, यह हो गया हमारा Adverb of Time. Now, example, first, he got up early, मतलब वो जल्दी उटना है, second, I went to the zoo, yesterday, मैं, yesterday मतलब कल zoo में गया था या गई थी, तो early or yesterday, यह हमारा क्या हो गया, Adverb of Time. Now, lastly, fifth, Adverb of Place, मतलब जग्या के बारे में बताना, which, oh sorry, where, the adverbs which modify the verbs to where or the place are called Adverb of Place, मतलब हम कहीं जा रहे हैं, कहां जाते हैं, उसे हम बोलते हैं Adverb of Place, जैसे outside, inside, near, here, there, यह हमारे क्या है, Adverb of Place, जग्या के बारे में बताना, उसे हम बोलते हैं Adverb of Place, Example, the girl is going upstairs, the girl जो वो उपर जा रही है, तो upstairs हमारी क्या हो गई, जग्या, कहां जा रही है, तो उपर जा रही है, Second, the cobbler is sitting outside the office, cobbler जो वो ऑफिस के बाहर बैठा है, तो outside हमारी क्या हो गई, हमारी place, जग्या, Okay, thank you, I hope you understand all, thanks.